दोस्तो ओम्नमे शिवाय, श्वागत है आप लोगों का एक वार्फिर से हमारे इस यूटूब चैनल सिवा अश्ट लोजी पर दीवाली पर ऐसी चीजों की खरीदारी करने से बचें, नहीं तो घर की बरकत रुक जाएगी, मालक्ष्मी रुष्ट हो जाएगी, आने वाले पूरे साल आपको इसके अश्वब परढ़ाम भुगतने पर सकते हैं दोश्ट भारत में और विदेशों में भी दीपावली का पर्व बड़े धूम धाम और हरसो उल्लास से मना जाता है, इसे दीपोसों भी कहा जाता है, दीपावली पर मुक्त गर्यश जी, मालक्ष्मी जी के साज साथ, कुवेर जी और काली माता धनवंतरी भगवान की पू पुकराचार की चाल को अविवोद कर बली से दान में पूरी प्रतवी मांग लिया था, और जो धन संपत्ति बली ने देपताओं से छिन ली थी, उससे कई गुना अधिक धन संपत्ति देपताओं को मिल गई, इस उपलक्ष में में भी दीपावली का तेवहार मनाय जाता ह देपावली को धन की देवी मालक्ष मी जी की अराधना करने का विशेश माना जाता है, जिस प्रकार से देवी मालक्ष मी जी की उत्पत्ति शमंद्र मंतन से होई थी, उस प्रकार से इस दिन धनवंतरी भागवान भी अमरित कलस लेकर उत्पन होए थे, इसलिए इस दिन का खास महत बर जाता है इस दिन कोई भी चीजे जैसे कि आप सोने चांदी तांबे पीतल की धातु और वस्त खरीदते हैं दीपवली की दिन तो उसमें तेरा गुना ब्रद्धी हो जाता है और इनका अशिरवाद मिलता है इस दिन पीतल खरीदने का बहुत ही शुब माना जाता है किनकी जो धनवंतरी भगवान अम्रित का कलस लेकर निकले थे वो पीतल का ही कलस था अगर आपके पास सोने चांदी खरीदने की समर्थ नहीं है तो आप पीतल भी खरीद कर ले आ सकते हैं एक पौरानिक कता के अंसार इस दिन राजा हिमा की बहन ने अपने पूत्र को रूप धारन कर कमरे में खुसना चाह रहे थे राजा की बहुने साप को बाहर से ही रोकने के लिए दरबाजे पर कई सोने अभोशन चांदी के सिक्के और दीपक रख दिये गहने और दीपकों को तेज चमक से यानि कि गहनों का और दीपक के तेज समक से साप अंधा हो गय वो राजा के बेटे के प्राण हर ना सका, इससे राजा के बेटे की साधी के चोथे दिन मरने की जो भविश्वानी सही साबित नहीं हुई, उसकी जान बच गे, इसलिए धन तेरस पर आवोशर खरीदने का सुब माना जाने लगा, ये बुराई को दूर भगाने और चांदी की मोरती ला सकते हैं, इस दिन आप कोड़ी लेकर आ सकते हैं, शाती साथ, इस दिन माता लक्ष्वी के चरण पादुका लेकर आ सकते हैं, अगर आप दो रुपए की आप धनिया लेकर आएं, धनिया बहुती शुब और पवित्र मानी जाती है, तो दीपा वली की गशुब दिन और धन तेरस की दिन आप धनिया लेकर आएं, ये माता लक्ष्वी को पर संद करने का सबसे उत्तम चीज माना जाता है, और इस दिन कचछवा चांदी का कचछवा पीतलक कचछवा लेकर आएं, बहुती अच्छा माना जाता है, शाती साथ अगर हो सकें, तो सोनी पर सुहागा है, यानि कि आपके धन संपत्य को तेरा गुना बढ़ा देगा, पैसा खीचा चलाएगा, माता लक्षी जी पीछे पीछे दवरी चलियाएंगी, लेकिन कई बार जानकारी के अभाव में कुछ ऐसी वस्तों भी खरीदी जाती है, जो साच्तर सम्मत नहीं है उन वस्तों को धन तेरस पर खरीदने की मना ही होती है, अगर धन तेरस के जिन गलती से भी आपने इन वस्तों के खरीदारी की, तो तेरा गुना बढ़ा ब्रदित दूर उल्टा आपके घर में खुसाली धन संपता सब दूर चली जाएगी, कंगाली निर्धनता आजाएग इन चीजों को खरीदने से घर की बरकत रुक जाती है, मालक्ष्मी जी रुष्ट हो जाती है, आने वाले साल आपको इसके अशुब पलिराम भुकतने पर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे धन तेरस की इन आप कौन सी, यानि की धन तेरस और दीपा रुष्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर कर देजेगा, कमेंट में लिखेगा जय माता लक्ष्मी, क्योंकि दोस्तों हमारा मक्सद है जन हित एबंग जन कल्यार करना, और हाँ दोस्तों अपनी राशी का नाम भी जरूर लिख देना, ताकि कोई भी उपाय बन पड़ेगा तो हम आपको अपने राशी के अंसार कमेंट में आकर रिपलाई दे देंगे, तो दोस्तों धन तेरस और दीपा वली पर ऐसी चीजों की खरिदारी करने से बचें, सबसे पहले बात करते हैं बरतनों की, चोंग गय ना, जी हा दोस्तों, धन तेरस दीपा वली पर वरतन खर ले आते हैं, लेकिन इने खरिदने से बचना चाहिए, इस टील सुद्ध धातु नहीं है, इस पर राहू का प्रभाव भी होता है, राहू का किशी भी तरह से घर में प्रवेश करना अशुब माना जाता है, राहू के कारण घर में निर्धनता आती है, गरीबी आती है, पर तेरस पर खरिदने की गलती ना करें, ऐसा करने से आप कुबेर जी के कृपा से वंचित रह पाएंगे, इसकी जगए कापर या फिर पीतल के बरतन खरिदारी की जाती है, क्योंकि पीतल के बरतन बहुती सुब होता है, एक बार फिर से मैं आपको बता दू की, समध्र मंतन स जब बैद धनवंत्री भगवान अम्रित के कलस लेकर निकले थे, तो पीतल के कलस में ही अम्रित लेकर निकले थे, इसलिए पीतल खरिदना बहुती सुब माना जाता है, लोही या श्टील के बरतन लेने ही हैं, तो धन तेरस से पहले आप खरिज सकते हैं, या फिर बाद मे यही बात, एल्मोनियम धातू पर भी लागो होती है, इस पर भी राहू का प्रभाव अधिक होता है, इस ये दुर्भाग का कारक माना जाता है, तो ऐसे सुबह मौकी पर एल्मोनियम कोई भी चीज खरिदने से बचें, धन तेरस पर आपको सिर्फ प्राकृतिक धातू की खरिदारी करनी चाहिए, मानव निर्मित धातू में केवल पीतल से बनी बच्तों को खरीद ना खरीदा जा सकता है, धन तेरस और दीपवली पर आप वरतन खरीदे हैं, तो इस बात का धियान रखें कि घर पे खाली वरतन ना लाएं, जब भी आप वरतन खरीद कर लाएं, तो उसमें आप चावल भर कर जरूर लेकर आएं, जी हां कुछ न कुछ जरूर लेकर आएं, चावल है जो भी आप खरीद सकते हैं, धन तेरस के दिन धारदार वाली वरतन ना खरीदें, जैसे किस दिन छूरी, कैची, सोई, हस्या, पीने जैसे कोई भी नुकीली चीज, ध यह घर पर ना लाएं, माना जाता कि प्लास्टिक सम्रदी दायक नहीं है, प्लास्टिक की चीज़े बिल्कुल भी ना खरीदें, प्लास्टिक की चीज़े खरीदने से घर में दुर्भाग आता है, माता लक्ष्मी जी क्रोधीत हो जाती है, साथ ही इस दिन अगर कोई आप विशेष ध्यान रखें, साथे साथ दीपावली धनतेरस पर सक्षत का बहुत विशेष ध्यान रखियेगा, और घर के आजू बाजू कहीं पर भी गंदगी ना रहें, कूड़े कचड़े ना रहें, और घर से जैसे की बंद परी घड़ी है, या फिर कोई फटा पुराना क विश्ट हो जाती है, तो इस बात कब शेष ध्यान रखेंगा, साथे दीपावली धनतेरस की दिन आप पूरे घर में गंगा जल का छिरकाव करें, तो ये बहुत ही शुब माना जाता है, तो दोस्तों धनतेरस पर ना खरी दें, दीपावली की दिन ना खरी दें, ये चीज ना खरी दें, और जैसे कि अगर आप मूर्ती लाते हैं भागवान की, गड़ेश जी और माता लक्ष्मी जी की, तो इस बात का ध्यान रखेगा कि चटकी हुई ना हो, तूटी हुई बिलकुल ना हो, इस बात का विशेष ध्यान रखेगा, तो दोस्तों आज के लिए बस शेर जरूर कर दिजेगा, और चैनल से जोड़ने के लिए सब्सक्राइब करिएगा, जै माता लक्ष्मी